तो अपने लास्ट लक्षर में हमने क्या समझा था हमने different different biomes के बारे में पढ़ा था उसी के बारे में थोड़ा सा detail आज और जानेंगे exactly details थो मैंने आपको biomes के बारे में पहले ही दे दिया था क्योंकि ncrt जो है वह पूरा बायोम के बारे में detailed बात नहीं करती है, आपको स्रफ चार्ट दिखाया गया है, उस चार्ट पर देखके आपको समझना होता है कि कितना उस पर्टिक्लर बायोम में precipitation हो रहा है कितना उस बायोम पे temperature रहेगा ठीक है तो वही आचन कवर करेंगे organism and its environment ठीक है कि organism के आसपास का environment कैसा होता है उसको हम क्या कहते हैं ठीक है चलिए ecology at organismic level is essentially physiological ecology which tries to understand how different organisms are adapted to the environment in terms of not only survival but also reproduction देखिए हमने जब ecology स्टाट क्या था तो बहुत कुछ पड़ा था कि molecular level से स्टाट होगा, cell बनेगी, tissue बनेगा, organism then population population, population से बहुत सारी population से community बनेगी, community से ecosystem बनेगा, ecosystem से फर landscape and biome and then whole biosphere has been formed, ठीक है तो ecology में दो main level पे हम बात करते हैं organism and population के level पे हम mainly बात करेंगे और हमारे चप्र का नाम भी क्या है organism and population तो organism level पे जब हम ecology के बारे में बात करते हैं तो हम particularly physiological ecology के बारे में बात कर रहे होते हैं, physiological ecology मतलब इसमें क्या समझने की कोशिश की जाती हैं, इसमें ये समझने की कोशिश की जाती है कि जो अलग-अलग organisms हैं वो किस तरह से अपने environment के लिए adapted हैं और कैसे वो survive करते हैं और कैसे वो reproduce करते हैं उस environment में, ठीक है तो ना सब survival की बात होगी बलकि reproduction की बात भी रहेगी इस चेप्टा में फीजिलोजिकल एकोलजी आप समझके की इस तरह की क्या functions रहेंगी और गिसम के अंदर की वो उनको उनकी environment के लिए adapt होने में helpful होंगी, ठीक? इस तरह की आप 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 होगी ठीक? यौस एन्नुल विडियेशन इन इन इंटेंसिटी एंड दूरेशन ओ तंपरेचर रिजल्टिंग इन दिस्टिंक्ट सीजन एज नो की अलग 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 सीजन हमारे पास रहते हैं अब मैंने आपको climate और weather के बारे में भी एक difference बताया था, I told you कि weather जो है, वो day to day, even within an hour भी change हो सकता है, लेकिन जो climate है, एक जगा का climate अगर ठंडा है, तो आप जानते हैं कि इस particular जगा पे ज़्यादा टाइम पे winters रहते हैं और थोड़े से टाइम के लिए समझ आते हैं, तो व थोड़ा सबीश में धूप आई अच्छे सी, फिर बारिश भी हो रही है थोड़ी देर के लिए, तो that is weather, जो थोड़ी देर में change हो सकता है, तो हमें पता है कि अलग-अलग seasons आते हैं, बरसात आता है, गर्मी आती है, सर्दी आती है, और अब जैसे अगर आप South or North की बात कर आते हैं कि गर्मी आएगी, बर्षात आएगी, ठंडा ठंडा आएगा, बीच में वो पत जड़ बगेरा, autumn season, that is a different thing, तो मतलब मेर हम यही देखते हैं, कि जादा तर क्या आती है, बारिश होती है, और फिर ठंडा भी आता है, तो यह कैसे होता है, तो आपने अपनी छोटी classes में भी यह बात पढ़ी होगी, कि sun के around, earth जो है, इवन सारे planets जो है, वो रिवाल्व करते हैं, ठीक है, और earth जो है, वो भी sun के around, रिवाल्व करता है, यह हमारी प्यारी धरती, और यह sun, sun बड़ा होता है, ठीक है, मैंने earth को बड़ा दिखाया है, तो earth जो है, वो sun के around, ऐस जो है, आसे घूम रही है, ना स्रिंप अeffective के around, गूम रही है, बलकि अपने एकसस पे भी घूमती है, मतलobile है, अपने East पे भिव घूम रही है, जैसे तुम क्या करते हो, बच्ष्पन में अगर तुम वेक तो अपने एकसे घूम ता है उसी तरह से अर्थ ना सिर्फ संग्याराउंड गूम रहा है बल्कि अपने एकसे पे भी घूम रहा है तो इससे क्या होता है इससे जो वेरियेशन आती है Variations किसमें आती हैं, कितना intensity रहेगा, कितना duration रहेगा temperature का ठीक है, पूरा आर्थ अपने घुमे, खुद पे भी घुमेगा, आर्थ के around भी घुमेगा और इसकी वज़ा से जो है, वो temperature variations आएंगी आर्थ पे ठीक, आर्थ का temperature जो है, वो vary करेगा, उसका intensity, temperature का intensity vary करेगा duration vary करेगा, और इसी change जे, यह जो variation आ रहा है, intensity और duration of temperature में जो change आएगा, उसी की वज़ा से अलग-अलग seasons हमको देखने को मिलते हैं, is it clear? ठीक है, चले, अब देखिए, these variations together with annual variation in precipitation account for the formation of major biomes such as desert, rainforest and tundra, तो जो अभी आपने temperature की variations पढ़ी, एक तो temperature में variation आया, दूसरा precipitation में variation आएगा, समझ रहे है, temperature variation और precipitation variation, तो precipitation variation, precipitation का मतलब से बारिश का होना नहीं हो गया, कुछ जगह पे जो बहुत ठंडी होंगी, वहाँ पे बारिश नहीं snowfall होगा, जाजा तर है ना, तो precipitation इंक्लूट कर रहा है यहाँ, दोनों rain को भी और snow को भी, तो यह दोनों जो variations हैं, एक हमारा temperature variation आगया, एक हमारा precipitation variation आगया, इन दोनों की वज़े से ही major biomes form होते हैं, कौन-कौन से है major biome, जासे कि desert, rainforest and tundra, ठीक है, तो यह major biome किसकी वज़े से form होए, जल्दी से बताएंगे, अभी-भी का बताया, कि temperature में variation की वज़े से, और precipitation में variation की वज़े से, हमारे पास mainly, जो biome form होते हैं, वो है desert, train forest and tundra, इसके अलावा हमें क्या देखनी को मिलते हैं, grasslands, temperate forest, coniferous forest, etc. अगर last lecture का video जिसने नहीं देखा है, तो वो पिछला वाला video पहले देख के आएगा, क्योंकि उसमें मैंने तुमें हर एक बात को बहुत क्लियर किया है, यहां पर यह एंसे आर्टी का figure है, 13.1, जिसमें बायोम का distribution बताया गया है, with respect to the annual temperature and precipitation, because these are the two factors which are responsible for the formation of major biomes, which are desert, rainforest and tundra, यहीं दो factors हमने पढ़े तब से चिक देखिया, सबसे पहले आपने यहां पर देख लेना arctic, अच्छा, अब आपने last lecture में, first lecture जो था, उसमें आपको यह भी बताने की कोशिश की गई थी, कि यह जो आपका tropic reason है, वो कौन सा है, equator के आसपास का reason रहता है, art है, globe है, आप जानते हैं तो उसमें equator imaginary lines, दो imaginary lines जो है, वो दिखाई गई है, ठीक है, equator के आसपास का reason क्या रहता है, वो होता है, tropical reason, ठीक, फिर आएगा subtropical reason, उससे उपर, ठीक है, उससे उपर आएगा temperate reason, subtemperate reason and then tundra, ठीक, तो arctic and alpine tundra रहते हैं, arctic और antarctica, आपको याद है, north में मैंने arctic बताया था, south में मैंने antarctica बताया था, ठीक है, तो arctic and antarctic, या alpine tundra आप ले लीजिए, यहाँ पर precipitation जादा होगा, या कम होगा, precipitation जो है, वो slow की form में होगा, क्योंकि ये बहुत ठंडा area होगा, यहाँ भी बारिश नहीं है, सच होगी, क्या होगा, snow होगा, temperature कैसा है, बहुत ही कम रहेगा, सबसे कम temperature जो हम देखते हैं, वो tundra reason में होता है, वहीं सबसे जादा temperature हमें desert में भी और tropical forest में भी जादा temperature देखने को मिलता है, सबसे कम diversity कहां होती है, tundra reason में ही सबसे कम diversity होती है, सबसे ज़ादा diversity कहां होती है tropical forest में as you know tropical forest चो थे tropical rainforest मैंने आपको बताई था tropical deciduous forest भी हो सकते है temperature forest है temperature deciduous forest भी हो सकते है जब हम बोलते हैं deciduous forest to deciduous का मतलब होता है fall, leaves चो है falls होती है और हर बार नई leaves बन के आएंगी ठीक है पटजड का मौसम जिसको हम बोलते हैं तो जो भी प्लांस में पटजड के टाइम परा लीफ वालता है सारे प्लांस यह वह संवर होते हैं, अगर बहुत सारे Desi Dwarves Forest कहेंगे अगर वो टामपरेट रीजन में है तो हम टामपरेट Desi Dwarves Forest कहेंगे समझ गए अप ओनी फिरस फुरेस जो है इस रीजन को मैंने और क्या नाम दिया था ताइगा ठीक है नहीं बताती है आपको पता होना चाहिए क्यृएं bet hy यहाँ पे यहां पे कोणिफिरस लिखा है त आयका कैसा रीजन बताया था मेंने कि जहां पे लंबी ताइम के लिए विंटर होता है और बहुत कम टाइम के लिए समझ आता है और वहां पर कोनिफिरस फोरेस्ट होंगे, कोनिफिरस फोरेस्ट जो है, वो उनकी लीव्स पी, उनमें सारी अडप्टेशन ऐसी होती है, कि वो अपना वाटर लॉस को प्रेवेंट कर सके, है ना, क्योंकि जादा तर बरफ रहेगा, तो अच्छा से पानी नहीं मिलेगा, चल तो सबसे कम से सबसे जादा तक हो सकता है, तो रात की बात करते हैं, तो डेजर्ट में रात में तेंपरिशर लो रहेगा, दिन में तेंपरिचर हाय साइड रहेगा, क्लियर, डेजर्ट से भी जादा कई बार किसमें हो सकता है, ट्रॉपिकल फोरेस्ट में एंड ग्रासलें में as you can see here grassland में जो है वो ज्यादा हो सकता है temperature और tropical forest में भी ज्यादा हो सकता है चीक तो desert दिम में घरम होते हैं रात में थंडे होते हैं tropical forest में क्या गहा था tropical rain forest में मेली कि वहां पे जो है वो बारिश होगी 2-4 बज़े के बीश में हर रोज बारिश होती है बहुत ज्यादा आपको diversity जो देखने को मिलेगी वो tropical rain forest में सबसी ज्यादा diversity आपको देखने को मिलती है ग्रास लाइन ग्रास लाइन तो एक तो होंगे जहां पे सिर्फ ग्रास ग्रास ही होगा मतलब आपकी firstly आपने उगाई होंगी यह मतलब में भी anxiety नहीं बोलता है ठीक है सवाना उसको हम बोलते हैं सवाना में क्या होता है कि ग्रास लैंड दिखेगा लेकिन ग्रास लैंड में आपको बहुत दूर दूर पे scattered trees भी दिख सकते हैं तो सवाना भी आप याद रखेंगे ठीक है अब इन जो भी आपने बायोम पढ़े यहां पे इन बायोम में जो भी organisms रहेंगे किस तरह से desert zero fatigue conditions के लिए किस तरह से जो animals है plants है adapted है किस तरह से coniferous forest में plant adapted है और tundra reason के लिए जो हमारा biodiversity है किस तरह से adapted है यह next portion में हम complete करते हैं अभी के लिए जो इस पूरे paragraph का जो पूरा यह summary आएगा वो यही आएगा कि तीन seasons जो है वो मेली temperature और precipitation में variations की वज़ा से आते हैं और तीन चार इतने भी ठीक वह किसकी वज़ा से आएगे temperature precipitation में variation की वज़ा से और उसके साथ पर बनेंगे mesabiomes उन बायोम में weather जो है वो विदन आर चेंज हो सकता है लेकिन climate जो है वो fixed रहता है climate को change होने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है ठीक है चले रीजनल एंड लोकल विरीशन विदिन इच बायोम लेट टु टू फॉर्मिशन ऑफ वाइट फेराइटी ऑफ हाबिटेट्स देखिए अब एक पर्टिकुलर बायोम भी है एक बायोम की बात भी कर रह बहुत है तो बहुत सारे ecosystem बहुत सारे landscape ना तो हर एक ecosystem या landscape पे हो सकता है कि वहां कुछ वीरीशन हो वीजन और लोकल वीजिन की वज़ेसे वैदा चेंज होता है है तो वीजनल और लोकल जो उनकी reason में जो उनकी लोकालिटी में उस बायोम पे जो थोड़ी-थोड़ी होंगी तो एक बड़ा बायोम जो है देखें यह ऐने हाँ पीरी पानीonne का टॉठ ही-ठीक है यहाँ पी Apple आ सबया written-व्ह साथ पहला सोसा है एक गाक इन पानी औम साथ आपको तोड़ी खाये देती एक जगा पर पानी दिखाए दे रहे लेकिन जग手 परay envision और मेद्ट क्या दिखाई दे रहे हैं अब बयो में बहुत आरे अलग अलग विरीजन होंगे तो लोकल डिवेशन चू रहेंगे और लोग अलग हो इसकी वजह से यहां पामी बाला अलग बन गया उसी तरह से वहां बहुत बड़ा है तो वहां पर भी अलग अलग क्या बन जाएंगे? Habitats बन जाएंगे. Variations के अकॉर्डिंग, local और reasonable variations के अकॉर्डिंग. Okay? On planet earth, life exists not just in a few favorable habitats, but even in extreme and harsh habitats. देखे. Earth पे हम यह नहीं कह सकते कि जो life है, वो सिर्फ और सिर्फ कुछ favorable habitats में है. कि जहाँ जहाँ पे अच्छा लगता है, सिर्फ वहाँ पे ही life होगी. बलकि बहुत extreme और बहुत ही खतरना condition में, जहाँ पे की बहुत सारे resources आपको available नहीं होते हैं, वहाँ पे भी life exist करती है. जैसे scorching Rajasthan desert. अब आपका मतलब यह नहीं होना चाहिए. तो राजस्थान में जहाँ बहुत गर्मी होती है, ठंडा होता है, deserts होते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे भी life exist करती है. जहाँ पे इंसान रह सकता है, वहाँ इंसान रहता है, जहाँ नहीं रहता, रह सकता है, वहाँ उन deserts में भी इंसान नहीं रहता हैं. Rain soaked megalya forest, वहाँ पे be life है. Deep deep ocean branches बिल्कुल आप बिल्कुल समुद्रव महसागर की गहराईयों में जाके भी लाइफ मिलती है torrential streams का मतलब है मुसलाधार बारिश जहां होती रहती है वहां भी बारिश है जो आपके अब बारिश जहां बहराई रही है और की पर्मा फ्रोस्ट पोलर रीजन जमाजते हैं बिल्कुल बरफ से लदे हुए इवन इत्ता कि उनकी मिट्टी भी जो है वह बरफ मिट्टी के अंदर भी बरफ नीचे जमीन के अंदर भी बरफ और उपर भी बरफ थी हाई माउंटेन टॉप्स में भी लाइफ है थर्मल स्प्रिंग मतलब जो गरम पानी के जर्णे होते हैं उनमें भी लाइफ है और स्टिंकिंग कंपोस्ट पिट ठीक है जो आप गोबर गोबर डाल देते हैं गड़ों में है ना जिन से बहुत बद्बू बद्बू आती है वहां है ठीक को फेवरिवल हाबिट पी नहीं होते हैं बलकि लाइफ उसकती है धायवीार कंपनी कट्ट खरों ही माइक्रों ऑल्रित हैं पर बंदग करत किरें निलगें हाबिद इंटेस्टाइन को पर्फोरेट कर देते हैं ब्लीडिंग हो सकती है तो हमारा इंटेस्टाइन भी बहुत उनीक हाबिटाइट है बहुत चारे कई सॉस पीसे हैं हमारी इंटेस्टाइन में माइक्रो ऑगिनिसम्स क्या अब देखें यहें मेजर बायोम्स ऑफ इंडिया और इसके किनारे पर आपको जो भी डाइवर्सिटी नजर आ रहे हैं पूछते हैं कि वो कौन कौन से की आलिमेंट्स हैं जिनकी वजह से किसी भी जगा पे इतने चेंज़े आते हैं क्यों किसी हाबिटाइट का जो फिजिकल है और क्यामिकल कंडिशन हैं वो इतनी वेरी करती हैं तो सबसे इंपोर्टन कहाँ पर आजाता है टामप्रेचर, वाटर, लाइट, एंड सोई चार मेंट फैक्टर पहले बोला कि किसकी वजह से अलग-अलग सीजन आएंगे तो टामप्रेचर एंड प्रेसिपरेटेशन की वजह से बोला फिर मेज़र बायोम फॉर्म हो गए मेज़र बायोम में भी बहुत सारी हाबिटाट होते हैं तो एक पर्टिकुलर हाबिटाट जो है कैसे फॉर्म होगा एक बायोम है उसमें बहुत सारे अलग-अलग हाबिटाट बनेंगे रिजनल और लोकल वेरिशन ऐसी क्या-क्या वेरिशन होंगी कि उनकी वजह से अलग- temperature, water, light and soil. समझ खे? Temperature, water, light and soil. इन चारों के अलावा एक और गुजाने के जरुवरत नहीं है. ठीक है? We must remember that the physiochemical components alone do not characterize the habitat of an organism completely. the habitat includes biotic component also, the pathogen, parasites, predators and competitors of the organism with which they interact constantly. तो हम सिर्फ अभी तो ठीक है, उपर तो हमने क्या पढ़ा? उपर हमने मेली बात करी, फीजियो कामिकल components के, और फीजियो कामिकल components जो है, वो एबायाटिक कमपोनेंट है. टांपरेचर बायाटिक है? नहीं. थैकि यह एबायाटिक कमपोनेंट्स जो है, एक और अरगेनिजम के हाबिटाट को komma करने T Doug Kertoject कर्ते हैं, लेकिन the fittest कब कब ये बात सामने आएगी जब तर competition नहीं होगा एक जैसे human population अगर बहुत जादा बढ़ जाएगा ना तो हमें competition चलेगा food के लिए तो फिर उसमें क्या होगा आधी population खाब हो जाएगी ठीक है हो सकता है लोग एक दूसरे को ही मार दे अब जो आगे से सब्सक्राइब कर गया उसमें कुछ variations आएंगी और उसके प्रजानी और फिट होगी इस वोट पी कॉल दर नाच्रल सेलेक्शन थियूरी ओके जो डाविन ने दी थी और जिसमें उन्होंने सब्सक्राइब के बारे में बताया था इवालीशन वाले चैप्टर में आपको यह डिटेल में है आपने प्रिविएस क्लासस में भी इसके बारे में सुना होगा तो पैथोजन पैथोजन क्या होते हैं जो बिमारी काउच करेंगे वो खतम कर डिया अब तिक पैरसाइट ज मिविएक्ञ पी और गिजम के हाबिटाट को के सावाइवल को के effectively करते हैं दूगरिक यॉ अब इस तू नाच्रल सालेक्शन जो मैंने अभी बताया आपको इवोल अडाप्टेशन तू आप्टिमाइस इस सवाइबल और प्रोडॉक्शन इन इस हाबिटर हम यह मानते हैं कि जैसे जैसे टाइम होता है हर एक ऑगिनिजम जो है उसको एक प्रोसेस के थू जाना पड़ता है जिसको हम कहते है नाच्रल सेलेक्शन इस ताइम जो लोग अभी सवाइब कर पा रही है हुआ उनका इम्मूनिटी बेटर है आगे उनका प्रजयनी आएगा वह भी बेटर होगा तो नेच्र ने उनको सेलेक्ट कर लिया नाच्रल इन वह सेलेक्ट हो गए अब उनमें कुछ न कुछ adaptations होंगी, जिसकी वज़े से वो क्या होएं, select होएं, उनमें changes आएंगे, जो भी अपने environment के ये adapt हो पाता है, उसकी survival के chances increase हो जाते हैं, तो time के साथ, जो भी जितना भी time हुआ, उसमें हमने क्या समझा, कि organisms को natural selection के थ्रू जाना पड़ता है, उनमें कुछ adaptation का evolution होता है, जिसकी वज़े से वो उनका survival बढ़ पाता है, वो survive कर पाते हैं, वो reproduce कर पाते हैं अपने habitat में, देखिए, एक particular habitat है, उसमें कुछ changes आ गए, और जो organisms हैं, वो अगर उसके लिए adapt नहीं हो पाएंगे, तो वो आगे प्रोजयनी उतना strong भी नहीं हो सकता है, प्रोजयनी आएगी ही नहीं, लेकिन जो organism अपने habitat की change के लिए adapt हो जाएंगे, उनका प्रोजयनी जो है, उसमें variations होंगी और वो सही से next, जो habitat होगा, उसके लिए adapted होगी, अच्छे से reproduce कर पाएंगी और आगे survive कर पाएंगी, okay, each organism has an invariably defined range of condition that it can tolerate diversity in resources it utilize and distinct functional role in the ecological system, all this together comprises its niche, देखे, हर एक organism जो है, उसके लिए एक range होता है, इतनी ही range में particular condition को tolerate कर पाएंगा, देखे, अगर हम एक biome की बात करोंगी, तो वहाँ आपको हो सकता है, ऐसा reason भी मिले जहाँ जादा ठंड है, ऐसा reason भी मिले जहाँ कम ठंड है, ठीक, अब कुछ ऐसे organism होंगे जो जादा ठंड वाली जगह पे रहेंगे, ऐसे भी होंगे जो कम ठंड वाली जगह पे रहेंगे, जादा बारिश व तो एक limited number of resources को ही वो utilize कर पाएगा ठीक और कुछी function वो perform कर पाएगा ecology में या अपने आसपास के environment में तो जिस भी जगह पे जो भी resource ये बड़ा biome समझ लीजी एक organism जितनी भी limited conditions को tolerate कर पा रहा है अपने आसपास के resources को use कर पा रहा है और वहाँ पे अपना ecologically function perform कर पा रहा है तो जितनी भी जगह में organism ये काम करता है उसको हम उसका निश कहते हैं समझ की habitat is the address of organism लेकिन निश उसका occupation होता है ठीक है habitat बताता है कि इस reason में organism होगा इस particular जगह पे पाया जाएगा लेकिन वहाँ पे भी एक छोटी सी जगह होगी जहाँ organism अपने function perform कर रहा होगा resources को utilize कर रहा होगा वहाँ की conditions को tolerate कर रहा होगा तो organism का वही reason जहाँ वो ये सारी काम करेगा ecological function perform करेगा वहाँ की resources को utilize करेगा conditions को tolerate करेगा उसी जगह को organism का निश कहा जाता है हाबिटाट इक ब्रॉड स्पाक्ट्रम है निश बिल्कुल वो छोटी सी जगह जहां आप रहते हैं आप जिस भी गाओं में रह रहे हैं आप उस गाओं के रिसोर्स को यूटिलाइज कर रहे हैं वहां पे कुछ भी काम होता है आप वो अपना काम करते हैं ठीक है तो वही ची तरह से आपका एड्रुस की तरह आता है ठीक आप पूरी तैसल के रिसोर्स तोड़ी कुद के लिए यूटिलाइज कर लेंगे तालुका वट्यू कॉल ओकी क्लिया है निश क्या हो गया हाबिटाइट क्या हो गया कौन-कौन से फाक्टर्स हैं जो ऑगिनिजम्स को उनके हा वाइबल को अफेक्ट कर सकते हैं